हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं allstudyeasily चैनल। आज हम पढ़ेंगे क्लास नाइन, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ। हर किसी में ये पत्र आता है, हिंदी का है। देखिए, ध्वनि प्रदूषण की समस्या पे आपको संपादक को पत्र लिखना है। पाँच या आठ नंबर का आपका ये क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो आप छोड़ के नहीं आएंगे, आप इसको समझिएगा, रटिएगा नहीं, क्योंकि मैं रटाऊंगी नहीं, आपको समझाऊंगी, तो इसलिए आप समझिएगा और फिर लिखिएगा। ध्वनि सभी को पता है, आवाज़, शोर, ठीक है ना, नॉइस जिसे कहते हैं, उससे नॉइस से यानी कि ध्वनि से प्रदूषण होता है, यानी कि पॉल्यूशन भी फैलता है ध्वनि से। तो उसी को आपको प्रॉब्लम अपनी मेंशन करनी है, संपादक को लिखना है, यानी कि आपको अखबार में ये संपादक को पत्र लिखना है, ठीक है। अब देखिए किस तरीके से लिखेंगे। सबसे पहले आप लिखेंगे सेवा में, ठीक है, फिर लिखेंगे संपादक महोदय, फिर नव भारत टाइम्स, ये अखबार का नाम है। आप कोई भी अखबार का नाम लिख सकते हैं, जैसे दैनिक जागरण, अमर उजाला हो गया, ठीक है। आपका यहाँ जो अखबार आता है आप उसका नाम लिख देंगे। ओके, नेक्स्ट आप जहाँ से हैं वहाँ लिख देंगे। मैं नई दिल्ली का है तो मैंने नई दिल्ली लिख दिया। आप कानपुर, लखनऊ, दिल्ली, इलाहाबाद जहाँ के होंगे आप वहाँ का लिख देंगे, ठीक है। फिर हमारा विषय आ जाता है। विषय यानी कि हमारी प्रॉब्लम क्या है, हम किस चीज़ पे आपको पत्र लिख रहे हैं, उसी को कहते हैं हम विषय। तो हमारा विषय है ध्वनि विस्तारकों से उत्पन्न शोर एवं ध्वनि प्रदूषण, यानी कि जो साउंड वाउंड चलते हैं शादी ब्याह में, ठीक है, और शादी ब्याह नहीं भी हो तो लोग चलाते हैं डेग वेग और बहुत तेज वॉइस में चलाते हैं, उससे क्या है शोर होता है। तो आपको उससे जो प्रॉब्लम हो रही है आप वो चीज़ लिखोगे। ओके, ये हो गया आपका विषय, ध्वनि प्रदूषण, ये आपका विषय हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद आप लिखेंगे, देखिए, फिर आपने लिखा महोदय, आजकल हमारे मोहल्ले में लाउड स्पीकर के तीव्र शोर के कारण काफ़ी कष्ट हो रहा है। लाउडस्पीकर आपको पता है, यानी कि साउंड को कहा जा रहा है, जैसे डीजे हो गया, डेग हो गए, ठीक है ना। तो ये क्या है, लाउडस्पीकर है। आजकल हमारे मोहल्ले में यानी कि लाउडस्पीकर यानी कि स्पीकर्स, डीजे स्पीकर्स बहुत तेज़ी से चलाए जा रहे हैं, जिसके कारण क्या है हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही है। आप ये लिखोगे, मान लो अभी आप पढ़ रहे हो, ठीक है ना, और किसी ने बहुत साउंड तेज करके ना साउंड चला दिया, ठीक है ना, स्पीकर चला दिया, तो उससे क्या आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई। बूफर चला दिया, उससे क्या आपको पढ़ने में प्रॉब्लम हो रही है। तो वही चीज़ आप यहाँ पे लिखोगे कि उससे आपका पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, ठीक है ना। देखिए वीडियो आपको समझ में आ रही है तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर है। बेल आइकन दबाना इसलिए कहा जाता है कि जब भी कोई भी नोटिफिकेशन मैं वीडियो का डालूँ, सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन आए, ठीक है ना। तो इसलिए आपको बेल आइकन दबाने को कहा जाता है। और कोई भी डाउट हो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट है, विशेषतः विद्यार्थी वर्ग को ज्यों ही हम पढ़ने बैठते हैं त्यों ही लाउडस्पीकरों के शोर से कानों के पर्दे फटने लगते हैं। देखिए विद्यार्थी यानी कि स्टूडेंट, जैसा हम अभी स्टूडेंट्स हैं, अभी पेपर सभी के चल रहे हैं, अभी तो नाइन्थ वालों के चल रहे हैं, नाइन्थ और इलेवेंथ वालों के, कुछ टाइम बाद ट्वेल्थ वालों के भी हैं। जैसे ही आप लोग पढ़ने बैठते हो, ठीक है, वैसे ही कोई चला देता है लाउडस्पीकर, यानी कि अभी शादी ब्याह का भी मौसम सीजन चल रहा है, तो कहीं पे भी शादी ब्याह चल रहा है तो वो क्या बहुत तेज़ आवाज़ में चल रहा है, उससे आपके कानों के पर्दे फट रहे हैं। यानी कि जैसे आपके जस्ट बगल में मान लीजिए शादी ब्याह हो रहा हो या बैंक्वेट हॉल हो, तो आपको क्या उसमें पढ़ने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है ना। फिर देखिए मंदिर, मस्जिद और गुरुद्वारों में ज़ोर ज़ोर से लाउड स्पीकरों को बजाने की होड़ सी लगी हुई है। यानी कि जो मंदिर है, मंदिर में लोग बजा देते हैं गाने वाने, ठीक है, बहुत तेज़ वॉइस में, और मस्जिद में फिर कंपटीशन चलने लग जाता है, फिर मस्जिद में बजाने लग जाए, गुरुद्वारे वाले लोग जो होते हैं वो भी बजा देते हैं लाउडस्पीकर बहुत बहुत, मतलब यानी कि आज के टाइम में बहुत ज़्यादा कंपटीशन चल रहा है, आपने करा तो हम भी वही चीज़ करेंगे, ठीक है। अब आगे आगे देखिए, भले ही अंदर एक भी आदमी ना हो, भले ही देखिए मंदिर में या मस्जिद में या गुरुद्वारे में आपने साउंड चला दिया, आप वहाँ पे बैठे नहीं, चला के आराम से इधर उधर घूम रहे, लेकिन प्रॉब्लम किससे हो रही है, बच्चों को हो रही है, जो बच्चे पढ़ने वाले हैं, ठीक है ना। तो वही चीज़ इसमें बता देनी है आपको। देखिए विवाह समारोह, त्योहारों आदि के अवसर पर देर रात तक डीजे बजाया जाता है। देखिए समारोह चल ही रहे हैं आजकल, शादी ब्याह चल ही रहे हैं, ठीक है, त्यौहार आने ही वाला है, होली का त्यौहार आने वाला है, तो लोग क्या बहुत तेज और रात रात भर क्या करते हैं, साउंड चलाते हैं, पार्टी करते हैं, तो उससे क्या बच्चों को प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, जिससे विद्यार्थियों के साथ साथ आम नागरिकों की भी नींद खराब हो रही है। अब देखिए विद्यार्थियों विद्यार्थी तो हैं ही परेशान, ठीक है, क्योंकि उनके बोर्ड एग्जाम है या वैसे एग्जाम चल रहे हैं नाइन्थ और इलेवेंथ वालों के, तो वो पढ़ नहीं पा रहे, ठीक है। उसमें जो हमारे आम इंसान हैं, ठीक है, जैसे मम्मी पापा हो गए, कोई जॉब से कर जॉब करके मतलब ऑफिस से आ रहे हैं, तो वो सोते हैं, ओवर टाइम करके आते हैं, तो दिन में सो रहे हैं, तो उनको दिक्कत है, ठीक है ना, तो उनकी नींद पूरी नहीं हो पा रही है, तो उनको भी प्रॉब्लम हो रही है। ओके, अब आगे देखिए, आपके लोक लोकप्रिय पत्र के द्वारा मैं संबंधित अधिकारियों से निवेदन करना चाहता हूँ। ये कह रहे हैं आप बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है, यानी कि आपका जो ये अखबार वाला न्यूज़ वाला है ये बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है, तो मैं आपसे निवेदन कर रहा हूँ इस प्रॉब्लम से, ठीक है ना, मैं निवेदन कर रहा हूँ कि आप मेरी हेल्प करें इस चीज़ में।
कि इस पर प्रतिबंध लगाया जाए, यानी कि इसको रोका जाए, एक लिमिट दी जाए कि इतने बजे तक आप साउंड स्पीकर्स चला सकते हो और कम आवाज़ में चलाओगे, ठीक है। और दोषियों पर कड़ी कार्रवाई की जाए, और जो दोषी हैं उन पे क्या कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए, यानी कि जो बजाने वाले हैं उन पे कड़ी से कार्रवाई की जाए, ठीक है। फिर उसके बाद आप लिख देंगे निवेदक, जो लिख रहा है, लिखने वाले का नाम कुछ भी हो सकता है, आप लिख रहे हो तो आप अपना नाम डालोगे, और यहाँ पे मैंने फूलचंद्र रावत डाल दिया है नाम, ठीक है। अगर पेपर में आता तो वहाँ पे साफ साफ कहा जाता है लिखने वाले का नाम होगा का खा घा, आप पढ़ लेंगे वहाँ पे आप उनका नाम डालेंगे, ठीक है ना। तो ये था आपका ध्वनि प्रदूषण की समस्या के लिए संपादक को पत्र, ठीक है। आप देखिए इसको समझिएगा, रटिएगा नहीं, मैंने क्योंकि बहुत कोशिश करी आपको समझाऊं, रटाऊं ना, तो इसलिए आप लोग प्लीज़ वीडियो भले ही दो बार देखनी पड़े, तीन बार देखनी पड़े, आप इसको समझना, रटना नहीं, और अपने पर अज्यूम करना कि मान लो आप पढ़ रहे हो और बगल में साउंड कोई चला दे, वो भी बहुत तेज वॉइस में, तो आप किस तरीके से पत्र लिखेंगे, किसी को शिकायती पत्र लिखेंगे कि मुझे साउंड मेरे अगल बगल जो चला रहे उससे मुझे क्या-क्या प्रॉब्लम हो रही है, वही चीज़ इसमें लिखनी होती है, ठीक है ना। अगर आप अज्यूम करके करेंगे तो, तो आप कर लेंगे, अगर आप रट के करेंगे तो डेफिनेटली आप एग्ज़ाम तक भूल जाएंगे, इसलिए आप रटिएगा नहीं, मेरी यही आपसे रिक्वेस्ट है, ठीक है ना। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। कैसी लगी आपको मेरी वीडियो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और कोई भी डाउट हो तो आप क्लियर कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स कीजिए आप मेरे को, तो मैं आपके कमेंट्स को पढ़ूंगी, जो प्रॉब्लम होगी मैं उनको ज़रूर सॉल्व करूंगी, ठीक है ना। वीडियो आपके लिए हेल्प रही तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें कि आपको बेनिफिट हुआ तो दूसरों को भी बेनिफिट हो, क्योंकि एग्ज़ाम सभी के आने वाले हैं। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you.